नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुक करेंगे उत्तराखंड की कुछ बड़ी खबरों की ओर, जहां रामनगर क्षेत्र में चार बच्चों का उफान ले रही है कोसी नदी में फंसने का मामला सामने आया है। आपको बता दें, मछली पकड़ने गए चार बच्चे नदी की उफान में फंस गए हैं और इस दौरान चार बच्चों में से दो बच्चे किसी तरह से नदी की चपेट से बाहर निकल आए, तो वहीं दो बच्चे नदी में फंसे रह गए हैं। आनन फानन में मामले की सूचना एनडीआरएफ की टीम को दी गई, जिसके बाद एनडीआरएफ टीम द्वारा बच्चों को बचाने के लिए खबर लिखने तक रेस्क्यू जारी किया गया है। साथ ही आपको बता दें कि क्षेत्र में दो दिन से लगातार बारिश हो रही है, जिसके चलते नदियां उफान पर हैं और लोगों को खासा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इसके साथ ही बताते चले कि जो पूरा मामला है, आपको बता दें कि लगातार मानसून की बारिश जिस तरीके से बह रही है, उसके साथ ही अब नदियों का जलस्तर भी बढ़ने लगा है और इसी दौरान चार बच्चे बढ़ते नदी के जो जलस्तर है उसकी चपेट में आ गए हैं। बता दें करीब दो बच्चे अभी भी नदी में फंसे हुए हैं, जबकि दो बच्चे किसी तरह नदी से बाहर निकलने में कामयाब रहे। नदियों का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है और ऐसे में नदियां उफान पर है। फिलहाल एनडीआरएफ की टीमें मौके पर पहुंचकर रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से भीषण हालात इस वक्त रामनगर से सामने आ रहे हैं। वहीं वर्तमान में कोविड की गति धीमी पड़ चुकी है, लेकिन फिर भी कोरोना की रोकथाम और बचाव के लिए आज खटीमा में रोडवेज बस स्टैंड के पास आम आदमी पार्टी द्वारा एक स्वास्थ्य कैंप का आयोजन किया गया है। उस कैंप में आम आदमी के लिए कोरोना दवा किट की व्यवस्था भी की गई है और इसके साथ साथ आम आदमी पार्टी की तरफ से ऑक्सीजन लेवल और शरीर का तापमान चेक करने की व्यवस्था भी की गई है। इस दौरान आपको बता दें, युवा मोर्चा आम आदमी पार्टी के जिला उपाध्यक्ष राज खान ने बताया है कि कोरोना से रोकथाम और बचाव के चलते आम जनता के लिए स्वास्थ्य कैंप लगाकर उनके स्वास्थ्य की जांच भी की जा रही है। शहरी क्षेत्र के साथ ही टीमें ग्रामीण क्षेत्रों में भी काम कर रही हैं और इसके साथ ही उन्होंने बताया कि अगर कोई व्यक्ति अस्वस्थ पाया जाता है तो डॉक्टर द्वारा अधिकृत दवाइयों का किट भी देने का काम किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने बताया कि आम जनता के साथ साथ अपनी टीम के कार्यकर्ताओं का भी धन्यवाद किया है।
तो वहीं तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से सैनिटाइजेशन किया जा रहा है और इसके साथ ही लोगों को जागरूक भी किया जा रहा है। साथ ही आम जनता में किट भी आम आदमी पार्टी की तरफ से बांटी गई है। खटीमा से ये तस्वीरें सामने आ रही हैं, जो आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी ने स्वास्थ्य कैंप का आयोजन किया है। हालांकि मामले कोरोना के कम हो रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ जागरूकता अभी भी अनिवार्य है और जरूरी है। अनलॉक की प्रक्रिया आपको बता दें देश भर में शुरू कर दी गई है और ऐसे में अब लोगों को जागरूक करने का काम भी यहाँ पर किया जाने लगा है। वहीं आपको बता दें कि कोविड महामारी के चलते स्वास्थ्य विभाग ने फ्रंट लाइन वर्कर्स की कमी को पूरा करने के लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत रामनगर में फ्रंट लाइन वर्कर्स को ऑनलाइन ट्रेनिंग दी जा रही है। आपको बताते चलें कि पिछले साल ही लगभग 260 लोगों को ट्रेनिंग दी गई थी और इस दौरान आपको बता दें कोरोना के चलते इसको बंद भी कर दिया गया था, लेकिन आज इसको दोबारा से चालू कर दिया गया है, जिसमें वर्तमान में 21 लोगों को ट्रेनिंग दी जा रही है। इन फ्रंटलाइन वर्कर्स को तीन महीने की ट्रेनिंग दी जाती है, जिसके बाद नजदीकी स्वास्थ्य विभाग में इनको कार्य करने के लिए भेज दिया जाता है। तो वहीं इस पूरे मामले में उप जिलाधिकारी विजयनाथ शुक्ल ने बताया है कि कोरोना के चलते स्वास्थ्य विभाग में फ्रंटलाइन वर्कर्स की कमी हो गई थी। साथ ही आपको बताते चलें, इसीलिए इस कैंप को लगाया गया है और कौशल विकास योजना के तहत इनको ट्रेन भी किया जा रहा है, जिससे फ्रंटलाइन वर्कर्स की कमी को कुछ हद तक पूरा किया जा सकेगा। तो वहीं आपको बता दें रामनगर से ये तस्वीरें सामने आ रही हैं, जहां पर आपको बताते चलें कि कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए यहां पर प्रशिक्षण दिया जा रहा है और इसके साथ ही रामनगर में फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए ये ऑनलाइन ट्रेनिंग शुरू कर दी गई है। दरअसल वैज्ञानिकों का मानना है कि कोरोना की दूसरी लहर ने जिस तरीके से कहर ढाया है, इसके बाद लगातार जो कोरोना के नए म्यूटेंट्स मिल रहे हैं, यानी कि नए वेरिएंट जो कोरोना के सामने आ रहे हैं, उसको देखते हुए तीसरी लहर भी जल्द ही आ सकती है। ऐसे में पहले से ही तैयारियां पूरी कर लेना जरूरी है, जिसको देखते हुए अब ये फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए ऑनलाइन ट्रेनिंग शुरू की गई है। आपको बता दें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से इस ऑनलाइन ट्रेनिंग का जो ये पूरा कार्यक्रम है इसका शुभारंभ किया गया था और अब इसी के चलते इस कौशल विकास योजना के तहत सभी फ्रंटलाइन वर्कर्स को ये ट्रेनिंग, स्पेशल ट्रेनिंग दी जा रही है, ताकि ये आगामी तीसरी लहर का सामना करने में इनके काम आ सके। तो वहीं कोरोना के मौजूदा हालात को देखते हुए भी ये ट्रेनिंग बेहद ही ज्यादा महत्वपूर्ण बताई जा रही है। जो आपको बता दें कि कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए कौशल विकास योजना के अंतर्गत ये ट्रेनिंग की जा रही है।
रुक करेंगे अगली खबर की ओर, जहां लालकुआं की गौला नदी में शुक्रवार की शाम अचानक आए तेज बहाव के कारण दो युवक नदी पार बने टीले पर ही फंस गए हैं। फायरमैन सर्विस और कोतवाली पुलिस ने स्थानीय लोगों की मदद से दोनों को रेस्क्यू कर सकुशल बाहर निकाल लिया है। दोनों ही युवक हल्दी चौड़ के रहने वाले बताए जा रहे हैं। तो वहीं लालकुआं कोतवाली क्षेत्र के हल्दी चौड़ के रहने वाले दोनों ग्रामीण हेमंत भट्ट और दीपक भट्ट गौला नदी पार कर गए थे। उनके पार जाते ही गौला नदी का पानी तेज हो गया, जिसके कारण दोनों ही नदी पार बने टीले पर ही फंसे रह गए। दोनों के टीले पर फंसे होने की सूचना स्थानीय ग्रामीणों को मिली तो वो मौके पर पहुंच गए, लेकिन नदी के तेज बहाव के कारण ग्रामीण कुछ कर नहीं सके। ऐसे में स्थानीय लोगों ने पुलिस को सूचना दी है और मौके पर पहुंची पुलिस टीम ने अपने उच्च अधिकारियों को मामले के बारे में सूचित किया है। इसी दौरान मौके पर पहुंचे SP city doctor Jagdish Chandra ने दोनों युवकों को सकुशल निकालने का प्लान बनाया, जिसके बाद फायर सर्विस टीम भी मौके पर पहुंच गई और दोनों को सकुशल रेस्क्यू कर लिया गया है। और उत्तराखंड में पिछले 36 घंटों से लगातार मूसलाधार बारिश हो रही है। लगातार हो रही इस बारिश की वजह से तमाम नदियों के साथ ही गंगा का जलस्तर अब खतरे के निशान से ऊपर जा पहुंचा है। ऊपरी पहाड़ी जिलों में लगातार बारिश का सिलसिला बना हुआ है, तो वहीं निचले इलाके में प्रशासन की ओर से गंगा और नदियों के किनारे रहने वाले लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया जा रहा है। गंगा का जलस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है और ऐसे में मौसम विभाग ने आने वाले तीन दिनों में भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है। ऐसे में ऋषिकेश के प्रशासन और मुन, मुनादी कर लोगों को सुरक्षित स्थानों पर जाने की अपील की जा रही है। इसी बीच ऋषिकेश में पहाड़ों में लगातार हो रही बारिश के कारण गंगा में सिल्ट की मात्रा काफी अधिक आ रही है, जिससे चीला जल विद्युत परियोजना की टरबाइन जाम हो गई है। चीला शक्ति नहर को बीती रात से बंद कर दिया गया था, जिससे चीला जल बहुत ही ज्यादा विद्युत परियोजना में बिजली उत्पादन का कार्य बंद कर दिया गया है। इसी बीच आपको बता दें कि चीला शक्ति नहर को खोले जाने पर ही विद्युत उत्पादन शुरू हो पाएगा। ऐसे में विद्युत उत्पादन ठप होने से सरकार को लाखों रुपए का राजस्व हानि भी हो रही है।
और वहीं कोरोना लॉकडाउन के बावजूद देहरादून में सड़क दुर्घटनाओं में कमी नहीं आ रही है। 2021 में अब तक हर महीने लगभग 26 सड़क दुर्घटनाएँ हुई हैं, जिनमें 11 लोगों की जान चली गई और ऐसे में करीब 100 लोगों को दुर्घटनाओं में घायल होना पड़ा है। बता दें, जिलाधिकारी डॉक्टर आशीष कुमार श्रीवास्तव ने सभी उप जिलाधिकारियों और परिवर्तन परिवहन यातायात पुलिस और पीडब्ल्यूडी और राष्ट्रीय राजमार्ग अधिकारियों के साथ समीक्षा की है। सहायक परिवहन अधिकारी प्रशासन रश्मि पंत ने बताया कि 2021 में जनवरी से मई तक 130 सड़क दुर्घटनाओं में छियानवे लोग घायल हुए, जबकि 55 लोगों की मौत हो चुकी है। जिलाधिकारी ने अधिक सड़क दुर्घटना वाले क्षेत्रों में जाकर उन्हें रोकने के लिए काम करने के भी निर्देश दिए हैं। साथ ही एआरटीओ, यातायात पुलिस और सभी एसडीएम को एनफोर्समेंट कार्रवाई बढ़ाने और इंफ्रास्ट्रक्चरल कार्यों को तेजी के साथ पूरा करने के लिए भी कहा। इसके अलावा सड़क सुरक्षा उपाय करने के लिए भी दिशा निर्देश जारी किए हैं। बढ़ते अगली खबर की ओर, जहां भाजपा का अब हर कदम उपचुनाव और विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखकर उठाया जा रहा है। सेवा ही संगठन से जुड़े कार्यों को लेकर सरकार के कामकाज जनता के सामने लाने तक हर अभियान पार्टी के पक्ष में वातावरण बनाने में के मकसद से जोर पकड़ेगा। साथ ही आपको बता दें कि इसकी रणनीति आज होने वाले प्रदेश कार्य समिति की बैठक में बनेगी। इसी बीच आपको बताते चलें कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक की अध्यक्षता में प्रदेश कार्य समिति की वर्चुअल बैठक होगी। इसमें भाग लेने के लिए पार्टी के प्रदेश प्रभारी दुष्यंत कुमार गौतम देहरादून पहुँच गए हैं। इसी के साथ ही पार्टी के मुख्यालय में कार्य समिति की बैठक की तैयारियों की समीक्षा भी की जाने लगी है। प्रदेश के अध्यक्ष कौशिक के मुताबिक कार्य समिति में सेवा ही संगठन अभियान को जारी रखने के साथ ही चुनावी रणनीति पर भी मंथन होगा। बता दें कि उन्होंने माना है कि अब पार्टी पूरी तरह से चुनावी मोड में आ चुकी है। कार्य समिति में अगले दो महीनों के दौरान होने वाले कार्यक्रमों को अब तय किया जाएगा।
वहीं उत्तराखंड में मानसून शुरुआत से ही खौफनाक रूप दिखा रहा है। कई घंटों से हो रही मूसलाधार बारिश से नदियाँ उफान पर हैं और बरसाती नालों में पानी भर गया है। इसी बीच ऋषिकेश और हरिद्वार में गंगा का जलस्तर बढ़ गया है, जिसके कारण अलर्ट जारी किया गया है। गंगा, गौरी, शारदा, अलकनंदा, मंदाकिनी और नंदाकिनी नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। इसी बीच बद्रीनाथ, रुद्रप्रयाग, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा और हाईवे समेत कई मार्ग भी ऐसे हैं जो बंद हो गए हैं। ऋषिकेश में लगातार बारिश अभी भी जारी है। गंगा का जलस्तर तीन सौ चालीस दशमलव तीन चार आर एल मीटर पर पहुँच गया है और इसके साथ ही गंगा खतरे के निशान से 18 सेंटीमीटर नीचे बह रही है। साथ ही आपको बता दें, परमार्थ निकेतन स्वर्गाश्रम, त्रिवेणी और लक्ष्मण झूला के लगभग सभी घाट, जो जितने भी सभी गंगा घाट हैं, वो सब डूब चुके हैं। ऐसे में मायाकुंड चंद्रशेखर नगर में पानी भर गया है। परमार्थ निकेतन स्वर्गाश्रम का कथा स्थल भी जलमग्न हो गया है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं क्या भयानक नजारा इस वक्त देखने को मिल रहा है, जहाँ पर अधिकतर जो भवन है वो भी डूब गए हैं और इसी के साथ ही जो गंगा घाट है वहाँ पर भारी जल भराव हो गया है। और देहरादून में सीबीसीआईडी ने जमीन फर्जीवाड़ा के एक बड़े मामले में कार्रवाई की है। 20 साल पहले दर्ज किए गए मुकदमे में सीबीसीआईडी ने हरिद्वार में तैनात पूर्व रेंजर को गिरफ्तार कर लिया है। पूर्व रेंजर हरिद्वार देवीपुरा में वन विभाग की 500 बीघा जमीन के फर्जीवाड़े में शामिल था। जानकारी के मुताबिक बता दें कि हरिद्वार के देवीपुरा में वन विभाग की 500 बीघा जमीन थी, जिसको फर्जी दस्तावेज बनाकर ZA से नॉन ZA में परिवर्तित किया गया है। साथ ही आरोपियों को जमीन पर कब्जा करने दिया गया और ऐसे में मामला सामने आने के बाद पूर्व तहसीलदार जनपद हरिद्वार जयपाल सिंह ने 2001 में ज्वालापुर थाने में 11 लोगों के खिलाफ नामजद मुकदमा दर्ज कराया है, जिसकी जांच सीबीसीआईडी को सौंप दी गई थी। सीबीसीआईडी ने मामले की जांच की है और फर्जीवाड़ा में शामिल पूर्व रेंजर हरिद्वार आरपी गुप्ता निवासी कुम्हारण टोला गोला गोकर्ण नाथ और जनपद लखीमपुर खीरी उत्तर प्रदेश को दबिश देकर बृहस्पतिवार को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो वहीं आपको बता दें कि सीबीसीआईडी ने सेक्टर अधिकारी लोकजीत सिंह ने बताया कि आरोपी को हरिद्वार में कोर्ट में पेश किया गया है और गिरफ्तारी टीम में विवेचक इंस्पेक्टर राकेश कुमार, कांस्टेबल रामकिशोर, हरमिंदर सिंह और विनोद शामिल रहे।
और इसी बीच बात करते हैं कुंभ की, तो कुंभ के दौरान कोविड टेस्टिंग फर्जीवाड़े में मुकदमा दर्ज होने के बाद अब हरिद्वार के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक सैथिल अबुदई कृष्णराज एस के जांच के लिए जिला स्तर पर स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम एसआईटी गठित कर दी गई है। वहीं आपको बता दें कि महाकुंभ का आयोजन कोरोना काल में किया गया था और कुंभ में आने वाले श्रद्धालुओं की कोविड जांच करने के लिए मेला स्वास्थ्य विभाग ने 11 लैब को अनुबंधित किया था। इनमें से जांच नमूने एकत्र करने के लिए मैक्स कॉरपोरेट सर्विसेज को नामित किया गया है। सैंपल की जांच हिसार की नलवा लैब और दिल्ली की डॉक्टर लाल चांदनी लैब ने किया था और इन संस्थाओं ने फर्जी नेगेटिव रिपोर्ट तैयार कर एंट्री करवा दी गई थी, जिसमें ऐसे लोग भी नेगेटिव रिपोर्ट तैयार कर दी गई जो हरिद्वार आए नहीं थे। बता दें कि मामले में खुलासे के बाद अब शासन के निर्देश पर जिलाधिकारी सी रविशंकर ने मुख्य विकास अधिकारी सौरभ गहरवार की अध्यक्षता में कमेटी गठित कर जांच शुरू करवा दी है। मेला स्वास्थ्य विभाग भी आंतरिक जांच कर रहा है। वहीं रोडवेज कर्मचारियों को फरवरी 2021 से जून 2021 तक लॉकडाउन के दौरान वेतन नहीं दिए जाने पर हाईकोर्ट ने उत्तराखंड सरकार को फटकार लगाई है। कोर्ट ने सबूतों के साथ 25 जून को ये बताने के लिए कहा है कि निगम की मदद के लिए सीएम रिलीफ फंड से 20 करोड़ और हिल लॉस के लिए 20 करोड़ रुपए निगम की मदद के लिए देने के जो आदेश कोर्ट ने पूर्व में ही दिए थे उसका पालन हुआ है या नहीं। हाईकोर्ट ने निगम के प्रबंध निदेशक डॉक्टर आशीष चौहान को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कोर्ट में पेश होने के लिए कहा है। इसी के साथ ही मुख्य न्यायाधीश आर एस चौहान और न्यायमूर्ति आलोक कुमार वर्मा की खंडपीठ के समक्ष रोडवेज कर्मचारी यूनियन की जनहित याचिका पर सुनवाई की गई है। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने जब निगम से पूछा कि अब तक निगम कर्मियों को लॉकडाउन के दौरान का वेतन क्यों नहीं दिया गया, तो निगम ने कोर्ट को उसके पास बजट नहीं है होने की बात कही और इस पर कोर्ट ने पूर्व के आदेश का संज्ञान लेते हुए सरकार से पूछा कि अदालत ने 20 करोड़ रुपए सीएम रिलीफ फंड से देने के जो आदेश दिए थे उसका पालन हुआ या नहीं।